Hey everyone, welcome back to my channel. और आज यूज़ करने वाले हैं हम ये Compact Mirrors. हमारा कॉम्पैक्ट ख़त्म हो चुका था, उसके Mirrors फालतू पड़े हुए थे, तो I thought of using it some creative work. तो चलिए कार्डबोर्ड की हेल्प से सर्कल कट कर लेते हैं। इनका साइज़ हमारे मिरर के साइज़ से थोड़ा सा बड़ा है। हमने दो सर्कल्स कटिंग कर ली है। अब हम फैब्रिक ग्लू की हेल्प से मिरर को इस कार्डबोर्ड के सर्कल पे पेस्ट कर देंगे। कार्डबोर्ड के कार्डबोर्ड पे जो मिरर पेस्ट किया है हमने, उसके एजेस को कवर करने के लिए हमने मैक्रेम थ्रेड का यूज़ किया है। आप जूट रोप का भी यूज़ कर सकते हैं या आप पे कोई गोल्डन थ्रेड हो तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और ये रहे हमारे Mirrors. ये हमने मीशो से परचेज़ किए थे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पहले हमने रेक्टेंगल शेप के Mirrors का यूज़ किया था, बट हमें ऐसा लगा कि इससे हम अपने सर्कल को कवर नहीं कर पाएंगे, तो फिर हमने उसको रिमूव करके राउंड वाले मिरर से अपने सर्कल को कवर कर दिया। और ये देखिए, इससे एक भी एज कहीं भी छूटा नहीं और मिरर पूरी तरीके से कवर हो गया। जब हम इसे कवर कर लेंगे उसके बाद जो भी, अगर आपको ऐसा लगता है कि काफ़ी ज़्यादा पार्ट रह गया है तो उसको भी कवर करने के लिए आप मैक्रेम थ्रेड का यूज़ कर सकते हैं या फिर एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर सकते हैं, जैसे कि हमने किया था। बस अब जब ये वाला काम हो जाएगा उसके बाद हम लेंगे Toothpick. ये हमारे पास बहुत समय से रखे हुए थे तो आज हमने उनका यूज़ कर लिया। हमने फैब्रिक ग्लू की ही हेल्प से इनको पेस्ट किया था, बट ये थोड़ा टाइम ले रहे थे स्टिक होने में, तो फिर हमने ग्लू गन का यूज़ कर लिया था। इस तरीके से पूरे सर्कल को हम कवर कर लेंगे और फिर दूसरे सर्कल पे भी हम Toothpick पेस्ट कर देंगे। आप थोड़ा-थोड़ा ही ग्लू गन लगाइएगा, बहुत ज़्यादा ज़्यादा लगाएंगे तो ये बहुत जल्दी ड्राई भी होता चला जाएगा। अब इसका बैक पोर्शन आप देख रहे हैं कि ये कितना अनइवन सा दिख रहा है। अनफॉर्चुनेटली ये कैमरे में कैप्चर नहीं हो पाया, पर हमने अपने सर्कल के ही सेम साइज़ का एक कार्डबोर्ड कट कर लिया था और उससे इसको इस तरीके से पीछे से कवर कर दिया था। बस आपको भी यही करना है और देखिए ये बनकर कितने सुंदर लग रहे हैं। हमने इनको वॉल पर भी पेस्ट किया था, ये देखिए। अब नेक्स्ट जो डीआईवाई है उसके लिए आपको चाहिए ये कॉटन का वाइट क्लोथ। ये डबल लेयर में है। इसके बैक पोर्शन में हमने जो शॉपिंग बैग होता है उसकी एक लेयर दे रखी है। हमने इसको एक पॉकेट के शेप में कट कर लिया है।
और फैब्रिक ग्लू की हेल्प से इसके जो सारे जो पार्ट्स थे उनको पेस्ट कर दिया है। हमने शॉपिंग बैग का यूज़ किया है, पर आप शॉपिंग बैग का यूज़ मत कीजिए। आप ट्राई कीजिए, अगर आपको कोई मोटा सा कपड़ा मिल जाए, कलर कोई भी होगा चल सकता है, क्योंकि वो वैसे भी बैक साइड चला जाएगा तो विजिबल नहीं होगा। एक बार जब वो ड्राई हो जाएगा अच्छी तरीके से, उसको हैंग करने के लिए हमने ये लकड़ी का यूज़ किया है। ये हमें हमारे गार्डन में ही मिल गई थी। इसको हमने अपनी जो पॉकेट की कटिंग है इससे थोड़ा सा बड़ा रखा है बस। अब हम स्केल की हेल्प से इस पे एक कोट लिख देंगे। आप कुछ भी लिख सकते हैं। हमने हेलो होम्स लिखा है। पहले हमने प्लान किया था कि हम स्टेंसिल की हेल्प लेंगे, बट फिर हमने इसको डायरेक्टली पेंसिल से ही लिख दिया। हमने डिसाइड किया था कि हम एक्रेलिक कलर से इसको डायरेक्टली पेंट कर दें, क्योंकि थ्रेड से लिखना हमारे बस से तो बाहर था। बट फिर हमें लगा कि चलो पहली बार ही सही ट्राई करते हैं। तो इस तरीके से बहुत मुश्किल से दो घंटे में हम दो लाइंस लिख पाए। ये फर्स्ट टाइम था जब हम ऐसा कुछ ट्राई कर रहे थे। उतना भी डिफ़िकल्ट नहीं था जितना कि हमने सोचा था। ऐसे ही करके हमने एच फिर ई ऐसे धीरे धीरे करके पूरा कंप्लीट किया और ये कुछ इस तरीके से लग रहा था। जब ये कंप्लीट हो गया तो हमने इसे रिंग पे से हटा दिया था। हमने इसको इसी पे छोड़ दिया था, इस वजह से ये ऐसा हो गया, पर हमने थोड़ा सा गर्म प्रेस करके इसको सही कर लिया था। फिर फैब्रिक ग्लू की हेल्प से हमने जो लकड़ी का पीस था उसको इसमें पेस्ट कर लिया। अब हमने लिया है ऊन। पहले हमने थोड़ा बड़ा टैसल बनाने का सोचा था, फिर हमें लगा कि शायद ये काफ़ी बड़ा हो जाएगा, तो हमने एक कार्डबोर्ड पर इस तरीके से, अगर आपको टैसल बनाने हो तो आप हमेशा इस तरीके की कार्डबोर्ड शीट का यूज़ करें, इससे परफेक्ट साइज़ का टैसल बन जाएगा। बस अब इस टैसल को हमें अपना वो जो हेलो होम्स वाला पॉकेट है उसमें हैंग कर देना है। ये देखिए, मैक्रेम थ्रेड की हेल्प से हम इसे वुड के उस पीस पर इस तरीके से पेस्ट कर देंगे और ये बनकर एकदम रेडी हो जाएगा। आप बताइए आपको ये कैसा लगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye.